हाय दोस्तों, Shashi kitchen में आपका स्वागत है। आज हम कैथ के achar बनाएंगे। एक कैथ का achar खाने में बहुत अच्छा होता है, स्वादिष्ट होता है। तो हम देखिए इस कैथ को पाँच से छः कैथ लिए हैं, इसे अच्छे से उबाल लिए हैं। उबालने के बाद हमें इसी तरह इसे फोड़ लेना है। तो हम आपको दो ही कैथ दिखाए हैं। तो हम इसका छिलका इसी तरह से हल्के हल्के हाथों से पीट के निकाल लेंगे। उबालने के बाद इसका छिलका बहुत अच्छे से निकल जाता है। तो हम इसी तरह से इसका छिलका निकाल लेते हैं। देखिए कितने आसानी से छिलका इसका फट रहा है। हम सभी का छिलका उतार लिए हैं। इसके बाद इसका हम छोटे छोटे पीस काटेंगे। इसका हम छोटे छोटे पीस काट देंगे। देखिए इतना हम छोटा छोटा इसको काटेंगे। इसको छोटे छोटे टुकड़े में काटती हैं। इसको हमें धूप में सुखाना है, तो इसको हम रख देंगे, छोटे छोटे टुकड़े में काट देंगे सभी को। इसके बाद हम इसको एक दिन धूप में सुखा देंगे। धूप में सुखाने के बाद हम शाम को इसे बना लेंगे। इसके बाद हम इसका मसाला तैयार कर रहे हैं। तो जीरा हम लिए हैं, दो चम्मच जीरा लिए हैं। तो इस जीरे को अच्छे से भून लेते हैं। इसके बाद हम डेढ़ चम्मच सौंफ लिए हैं। सौंफ को हम भून लेते हैं। सौंफ अच्छे से भून लिए हैं, इसको भी निकाल लेते हैं। धनिया हम एक कटोरी लिए हैं, एक कटोरी यानी हम पचास ग्राम धनिया लिए हैं। आधा चम्मच मंगरेल, मंगरेल को डालने पे इसका स्वाद और बढ़ जाता है achar का, इसलिए हम इसमें मंगरेल भी डाल देते हैं। इसके बाद इसको निकाल के हम इसमें तेल डालेंगे गर्म होने के लिए। तो हम इसमें सौ ग्राम तेल डाल दिए हैं। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम एक चम्मच मेथी दाना डाल दिए हैं। मेथी दाना अच्छे से तड़क चुका है। इसके बाद इसमें एक चम्मच जीरा, लहसुन हम दो चम्मच डाल दिए हैं कुचल के, तो इसे अच्छे से कूट लिए थे लहसुन को, तो इसमें हम दो चम्मच लहसुन डाल दिए हैं। अब इसके बाद इसमें हम जो achar सुखवाए थे, अब इसके बाद उस achar को इसमें डाल देंगे तेल में। देखिए अच्छे से हम इसे सुखवा लिए हैं। इसके बाद इसमें हम डाल के इसे अच्छे से धीमी आंच पे इसे हमें भूनना है। achar को हम इसलिए भून रहे हैं कैथ का, इसमें जो हल्का हल्का पानी रहता है, अच्छे से इसे हम भून लेंगे तो हम achar को सालों भर रख के खा सकते हैं, हमारा achar ख़राब नहीं होगा। तो हम इसी तरीके से achar बनाते हैं। यह achar आपको धूप में सुखाना भी नहीं पड़ेगा, आपका achar ख़राब नहीं होगा। ये बनाने का बहुत आसान तरीका है। achar को हम अच्छे से तेल में मिला दिए हैं। इसे हम दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं। इसके बाद हम आपको मसाला दिखाते हैं कि हम मसाले को पीस के तैयार कर दिए हैं। मसाले को पीस के तैयार कर दिए हैं। लाल मिर्च दो चम्मच, मंगरैल, जीरा, नमक, हींग, हल्दी, सौंफ, धनिया। अब इसके बाद इसमें हम सब डाल देते हैं। हींग आधा चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, दो चम्मच सौंफ, दो चम्मच जीरा, आधी चम्मच मंगरेल, डेढ़ चम्मच लाल मिर्च, पचास ग्राम धनिया लिए हैं, इसे पीस लिए हैं। अब इसके बाद हम इसे मिला देंगे। इसका महक बहुत अच्छा आ रहा है। देखिए हम achar को अच्छे से मिला दिए हैं। मसाले को भी थोड़ी देर हम यानी पाँच से दस मिनट इसे भी मसाले को भूने हैं। इसका महक बहुत अच्छा आ रहा है। नमक इसमें हम स्वाद अनुसार डालेंगे। हमें इसमें नमक थोड़ा चटक ही डालना है। तो हम इसको अच्छे से मिला दिए हैं।
अब इसके बाद इसमें हम अब इसको हम गलने के लिए इसमें हम छोटी आधी गिलासी इसमें हम सिरका डाल देंगे ताकि अच्छे से हमारा achar गल जाए। तो देखिए हमने इसे अच्छे से मिला दिए हैं सिरके को, तो ये अच्छे से गल जाएगा, दो तीन दिन में खाने के लायक हो जाएगा। और इसे धूप में हमें सुखाना भी नहीं पड़ेगा, तो हम इसे साल भर रख के खा सकते हैं achar को। achar बनाने में बहुत आसानी से हम बना दिए हैं। तो इस achar को आप हमारे वीडियो को देख के आप इसी तरह achar बनाइए। हमारे वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।